हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि 9 जनवरी को आपके जो ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं, आपने उसको कैसे अटैम्प्ट करना है, कैसे लॉगिन करना है, वेबसाइट कैसे ओपन करेंगे, कैसे आपने सबमिट करना है, ये सारी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो 9 जनवरी से नाइन्थ क्लास लेकर ट्वेल्थ क्लास के जो ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट शुरू हो रहे हैं, तो उसके बारे में ये प्रॉपर जो वीडियो है आपके लिए बनाई गई है। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट करें तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे और भी कोई नई अपडेट आएगी वो आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं शुरू करता हूं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो फाइनल एग्ज़ाम होने वाले हैं, उससे पहले स्टूडेंट्स की रिवीजन के लिए ऑनलाइन टेस्ट का एग्ज़ाम जो है वो लिया जाएगा 9 जनवरी से। तो उसके लिए आपको एक वेबसाइट दी जाएगी, तो उसमें आपने लॉगिन करने के बाद अपना जो टेस्ट है वो अटैम्प्ट करना है। इसकी जो डेट शीट है वो भी आ चुकी है। तो 9 जनवरी को पंजाबी का पहला पेपर होगा। नाइन्थ क्लास लेकर ट्वेल्थ क्लास सभी के लिए ये ज़रूरी है, सभी स्टूडेंट्स ने ये पेपर देना ज़रूरी होगा। तो इसका जो समय है वो सुबह 8 बजे से लेकर रात को 8 बजे तक इसका जो समय है, तो आप किसी भी समय पर अपना ये जो टेस्ट है वो कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने अपने फ़ोन से कैसे इस टेस्ट को अटैम्प्ट करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ओपन कर लेना है, या जो भी आपका ब्राउज़र होगा फ़ोन में वो ओपन कर लेना है। तो उसमें आपको आप डायरेक्ट वेबसाइट भी सर्च कर सकते हैं, या फिर आप गूगल के ज़रिए भी वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है P B school dot free test dot guru. तो आपने इसको सर्च कर लेना है। तो आपको जो सबसे पहली वेबसाइट ओपन होगी वो आपने आ, क्लिक करना है वहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं P B school dot free test dot guru. आप डायरेक्ट भी इसको लिख के साइट को खोल सकते हैं, या फिर आप गूगल में जाके सर्च करेंगे तो आपको जो पहली वेबसाइट मिलेगी आपने उसको ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन की ऑप्शन मिलेगी। तो साइन इन के लिए जो स्टाफ है उनको अपनी आईडी फिल करनी होगी, इसी तरह जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी आईडी फिल करनी होगी। तो ई पंजाब की आपकी जो स्टूडेंट आईडी है वो यहाँ पर आपने फिल करनी है। तो अगर आपको अपनी ई पंजाब आईडी या स्टूडेंट आईडी नहीं पता है तो आप अपने टीचर से वो आईडी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले स्टाफ में स्टूडेंट आईडी फिल करनी है। तो यहाँ पर आप अपनी जो स्टूडेंट आईडी है वो फिल करेंगे। उसके बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगी। अगर आपको अपने स्कूल का कोड पता है तो आप यहाँ पर लिखेंगे तो साइन इन बटन पे क्लिक कर देंगे। अदरवाइज़ अगर आपके पास स्कूल कोड नहीं है तो आप डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर फिल कर सकते हैं। डेट मंथ ईयर सेलेक्ट करने के बाद तो यहाँ पर आप जैसे डेट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप साइन इन बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको जो नेक्स्ट पेज मिलेगा वहाँ पर क्या ऑप्शंस होंगी वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो अभी आपका जो टेस्ट है वो 9 जनवरी को शुरू होगा, तो इसलिए अभी साइन इन करने पर पेज कोई भी ओपन नहीं हो रहा है। तो सुबह 8 बजे आपका ऑनलाइन टेस्ट के लिए ये पेज ओपन हो जाएगा। तो इसकी अलग से वीडियो मैं आपको एक ज़रूर तैयार करके दूंगा, जहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन-कौन सी ऑप्शन वहाँ पर मिलने वाली है। अदरवाइज़ यहाँ पर अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे ही आप साइन इन करेंगे वहाँ पर आपको कौन सी ऑप्शन होगी, तो आपने पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है। तो स्टूडेंट अब मैं आपको बताने वाला हूं कि जैसे ही आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको कौन सी ऑप्शन आएगी, आपने पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है और सबमिट कैसे करना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको जो क्वेश्चंस आएंगे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर आप नंबर दे सकते हैं, चालीस नंबर का पेपर होगा ये। सुबह आठ बजे जैसे मैंने बताया आपका जो प्रैक्टिस टेस्ट है वो शुरू हो जाएगा और रात को आठ बजे तक चलेगा ये, उसके बाद लिंक बंद हो जाएगा। तो अभी आपको जैसे मैंने जो स्टेप बताए हैं कि सबसे पहले आपने अपना जो वेबसाइट है उसको ओपन करना है, P B school free test dot guru, उसको ओपन कर लेना है। तो जैसे मैंने नेक्स्ट आपको बताया कि आपने अपनी आईडी फिल करनी है, वहाँ पर अगर स्कूल का कोड है वो फिल करेंगे या फिर आप अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिल करने के बाद आपने साइन इन बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप, आपको एक लिस्ट मिलेगी जहां पर आपने एकेडमिक सेशन को सिलेक्ट करना है। तो जैसे आपका जो एकेडमिक सेशन है वो दो हज़ार बाईस तेईस है, तो वो आपने यहाँ पर सिलेक्ट करना है एकेडमिक सेशन। उसके बाद एक्टिव लिस्ट मिल जाएगी आपको, तो वहाँ पर आपने टेक टेस्ट, तो वहाँ पर आपने टेक टेस्ट सिलेक्ट कर लेना है कि आप टेस्ट देने आए हैं, टेस्ट देना है आपने। तो उसके बाद आपको स्क्रीन के नीचे एक ऑप्शन मिलेगी स्टार्ट टेस्ट, तो आपने यहाँ पर स्टार्ट टेस्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। चालीस नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा। तो वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी, तो उस ऑप्शन में से आपने एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपका जो भी आंसर है उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगी नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो आपने नेक्स्ट क्वेश्चन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपको अगला क्वेश्चन मिल जाएगा। इसी तरह आपने सभी क्वेश्चन जो है वो अटैम्प्ट करते जाना है और सभी जब क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाएंगे तो आपको यहाँ पर अगर आप मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगी क्लिक ऑन टॉप, तो वहाँ पर आपने टॉप में स्क्रीन का लेफ़्ट साइड पे क्लिक करना है। तो जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको सबमिट बटन की ऑप्शन मिलेगी, तो आपने वहाँ पर सबमिट कर देना है, तो आपका जो टेस्ट है वो सबमिट हो जाएगा। और अगर मैं बात करूँ कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में आप अगर कर रहे हैं तो कंप्यूटर में आपको वहाँ पर सबमिट ऑप्शन मिल जाएगी राइट साइड स्क्रीन पर। अगर फ़ोन पर करेंगे तो आपको लेफ़्ट साइड पे मिलेगी और कंप्यूटर पर करेंगे तो आपको राइट साइड पे स्क्रीन पर ऑप्शन मिल जाएगी सबमिट बटन की। तो आप दोनों तरीके से मोबाइल से या कंप्यूटर से दोनों तरीके से अपना जो एग्ज़ाम है, जो टेस्ट है वो दे सकते हैं। और इसका जो रिज़ल्ट होगा वो आठ बजे के बाद नौ बजे तक आपको मिल जाएगा। तो इस तरह आपने अपना जो ऑनलाइन टेस्ट है वो अटैम्प्ट करना है। तो अगर आप पहली बार अ, हमारे चैनल पर हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सुबह मैं एक अलग से वीडियो तैयार करके आपको बता दूंगा कि आपने पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है, क्या-क्या क्वेश्चंस आएंगे, किस तरह आपको वहाँ पर ऑप्शन चूज़ करनी है और सबमिट कैसे करना है, तो उसके बारे में भी मैं आपको पूरा गाइड कर दूंगा। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। तो इसी तरह की और भी अपडेट्स जानकारी लेने के लिए बने रहेगा हमारे साथ। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट जानकारी वाली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।